हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल sn ki pathshala पर। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं story writing की। ये story writing का वीडियो नंबर सेकंड होने वाला है। इसके पहले के वीडियो को मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो आपको क्या करना है, पहले उसे ज़रूर देख लेना है। बोलेंगे क्यों? कारण यह है कि उसमें बहुत सारी ऐसी बातों को बताया गया है जो शायद मैं इसमें ना बताऊं, क्योंकि वो बार-बार नहीं बताई जाएगी, तो वरना वीडियो बहुत लंबी होती जाती है और वो काफ़ी लंबी वीडियो है। आप उसको देख करके सीख सकते हैं पहले, फिर आप स्टार्ट करें। वैसे आपके मन की बात है, अगर आप करना चाहें तो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फिर से एक story writing का, और story writing का इसमें हम लोग देखेंगे हिंट्स, हिंट्स के बाद आंसर समझेंगे, कैसे लिखा जाता है, कौन से टेंस का प्रयोग होता है, एंड then हम इसको वन बाय वन हर लाइन का मैं आपको मीनिंग बताता हुआ चलूँगा, जिससे कि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। तो चलिए टाइम बिना बर्बाद किए हम स्टार्ट करते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ आपको दिख रहा होगा एक बात, तो क्वेश्चन आता कैसे है एग्जाम में, इस बात को पहले समझ लेते हैं। क्वेश्चन कुछ इस तरह से आता है कि write a story using the following hints, यानी कि एक कहानी लिखो नीचे के हिंट्स को जो दिया गया है यूज़ करते हुए। बात समझ में आई नहीं क्या? मतलब आप अपने से कहानी नहीं लिख सकते क्या वहाँ पर? नहीं, बिल्कुल नहीं लिख सकते। अगर ऐसा लिखा हुआ मिले तो आपको जो वहाँ पर कहानी लिखने के लिए बोली जाए आपको वही या उसी पर बेस कहानी लिखनी होगी। तो हिंट्स क्या है उसको पढ़कर समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये बात आप दिमाग में एकदम रख लें, जहाँ भी रखना चाहें रख लें, लेकिन दिमाग में रख लें। पहले मैं हिंट्स पढ़ने से पहले कुछ समझाना चाहूँगा, टेंस के बारे में समझते हैं। एज ये एक स्टोरी है, तो जैसा कि आपको सम-, पहले ही पता होगा कि स्टोरी मतलब बीती हुई बात होती है। तो यहाँ पर दो टाइप के स्ट्रक्चर को सीख लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। एक तो सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, यानी कि सब्जेक्ट लगेगा उसके बाद वर्ब टू लगेगा। तो वर्ब टू क्या होता है, तो ये past form of the verb होता है। और आप अगर इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट हैं या टेन के हैं तो आपको अभी तक समझाया जा चुका होगा आपके टीचर के द्वारा, नहीं समझाया गया है तो आप फ़ौरन वहाँ से पढ़ना छोड़ दें। क्लियरली समझ में आ गया? एक ये स्ट्रक्चर आपको याद रखना चाहिए। दूसरा जो स्ट्रक्चर है वो समझिए, वो क्या होता है कि सब्जेक्ट रहेगा पहले, यानी कि जो काम को करने वाला है वो डूअर, उसके बाद वॉज या वर लगता है। बहुत लोग इसे वेयर पढ़ते हैं, टेंशन मत लीजिए, वर इसका प्रोनाउंसिएशन है। वॉज या वर के बाद हम लोग किसी पर्सन के बारे में बताते हैं, समझ में आया? इसके बाद यहाँ पर जब कभी इस टाइप के स्टोरी में लगेगा वॉज या वर, तो यहाँ पर वो इसके बाद वर्ब यानी कि एक्शन वर्ड नहीं आता है। ये बात भी क्लियर हो गई सर। तो ये आपको याद होना चाहिए। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि प्रेजेंट टेंस का प्रयोग भी करें तो वो कोटेशन के अंदर किसी बात को आप ऐसे लिखा हो जब रहता है तब कर सकते हैं story writing को भी प्रेजेंट में। तो हालांकि उतना नहीं समझना है, दो बातें जो पहली बताई गई उसको याद रखेंगे। यहाँ तक पूरी बात क्लियर हो चुकी है। अब आपको समझना क्या है उस बात पर चलिए।
थोड़ा धीरज रखिएगा, वीडियो फिर भी थोड़ी बड़ी ही होगी। बड़ी होने का पीछे रीज़न है कि हर एक बात को समझाया जाता है, इसीलिए। तो हिंट्स क्या है वो पढ़ते हैं। The king of Scotland, Scotland का राजा, वॉज डिफीटेड, हराया गया। डिफीटेड का मतलब होता है हराया जाना या परा, या फिर पराजित किया गया। सिक्स टाइम्स, छः बार। Hid himself in a cave, खुद को छिपा लिया केव में। हिड पास्ट टेंस फॉर्म ही है। सॉ, सी का सेकंड फॉर्म है। सॉ स्पाइडर, वहाँ उसने स्पाइडर को देखा, trying to climb up the roof of the cave. उस गुफा के रूफ यानी छत पर वो चलते हुए या चढ़ने की कोशिश करते हुए देखता है स्पाइडर को। The spider fell six times, spider भी छः टाइम गिर जाती है, बट then succeeded, लेकिन उसके बाद वो सफल हो जाती है। The king was encouraged, अब इसको देखकर राजा को क्या होता है, जोश आ जाता है, वो उत्साहित हो जाता है। Tried again to defeat his enemies, अब अब ये भी कोशिश करता है अपने एनिमीज यानी शत्रुओं को हराने की, और लास्ट में सफल हो जाता है। यहाँ तो मात्र 20 वर्ड के अंतर्गत आपको ये पैरा दे दिया गया है, लेकिन आप जब लिखेंगे तो ये 120 वर्ड मतलब 100 से प्लस वर्ड्स में लिखना होगा। तो कैसे होगा सर, ये तो बताइए, मतलब इसको करेंगे कैसे? बहुत आसान है, अगर आप कहानी समझ गए तो, क्योंकि उस समय आपको अपने मन की सोचनी है, कहानी को समझना है, और इसको बस वही जो दो स्ट्रक्चर बोला उसको समझ गए तो आप कर पाएंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप वर्ड्स को ज़रूर याद करें, बिना वर्ड्स का तो कुछ ही नहीं हो सकता। सबसे पहला काम क्या होता है, तो आपको याद रखना होगा कि ये जो आपका सबसे पहला टॉपिक लिखा हुआ है ये किसी बोर्ड में एक नंबर का और किसी बोर्ड में दो नंबर का पूछा जाता है, यानी कि कहीं पर एक मार्क्स का और कहीं पर दो। एक कब होता है, दो कब होता है, वो मैं समझाता हूँ। अगर क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का बनता है तो वहाँ पर आपको हंड्रेड वर्ड के नीचे लिखने पड़ेंगे। तो उस समय आपको क्या करना होता है कि मात्र पाँच वर्ड का है तो एक नंबर आपको इस टाइटल में मिल जाएगा। दूसरा दो कब मिलेगा सर, जब ये दस वर्ड का होगा, मैं सॉरी दस मार्क्स का होगा। जब दस मार्क्स का ये हो जाएगा टॉपिक आपका, जो सेम टॉपिक आपको दिख रहा है, अगर दस मार्क्स के लिए पूछा जाए आपसे तो उस समय आपको इसके केवल इस जो टॉपिक है जिसका नाम लिखा हुआ है, जो इसका टाइटल है या हेडिंग है, इसी के लिए दो नंबर मिल जाते हैं। तो बहुत अच्छे से लिखने की आवश्यकता होती है, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि ध्यान से पढ़ाई करिए और बातों को सुनिए, क्योंकि आपके नंबर भी डिपेंड करते हैं आपके लिखने के स्टाइल पर। अगर अच्छा नहीं लिखेंगे, पूरा लिख दिए फिर भी नंबर नहीं मिलेगा। तो पहले हेडिंग क्या है देख लीजिए, the king and the spider. दो बातें हैं, राजा और मकड़ी। अगर मकड़ी नहीं होती तो इस कहानी का कोई वैल्यू नहीं होता, एंड that's why, तो इसको आपको याद रख लेना है। तो पहला पार्ट है इसका the king, दूसरा जोड़ा गया है स्पाइडर। बस यही रट जाए, मैं नहीं बोलूँगा कि नया कोई बनाए, बस इसको समझ लें, क्लियर हो गया, इसी को रख लें, याद हो जाएगा।
तो आगे बढ़ा जाए। अब आपको क्या करना है उस बात पर फोकस करेंगे। वन बाय वन आप समझिएगा कैसे वो जो हिंट्स थे उनका यूज़ किया गया है इसमें। तो मैं पढ़ना चालू करता हूँ और आपको समझाना भी चालू करता हूँ अभी से ही। यहाँ पर आपको कुछ दिख रहा होगा, ध्यान दीजिएगा। वंस अपॉन अ टाइम, ये लाइन जोड़ दी गई, तीन वर्ड चार वर्ड आपको मिल गया फिर से कि वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है, देयर वॉज अ King, एक राजा था। बताए थे कि जब वॉज वेयर लगेगा तो उसके बाद कोई पर्सन आएगा, और जब एक पर्सन आएगा तो उसके आगे आर्टिकल ए एन जरूर लगेगा। राजा में के का प्रोनाउंसिएशन क्या है, क, यानी कि साउंड इसका है कॉन्सोनेंट साउंड। कॉन्सोनेंट साउंड के पहले आर्टिकल ए का प्रयोग होता है। क्लियर हो गया है। तो क्या समझें कि once upon a time there was a king of Scotland. एक समय की बात है, एक राजा था और वो कहाँ का राजा था, स्कॉटलैंड का राजा था। Whose name was Robert Bruce, जिसका नाम था रॉबर्ट ब्रूस। ब्रूस बैनर को याद नहीं रखेगा, ठीक है। He was defeated by his enemies, उसको हराया गया। डिफीटेड बाय लिखा हुआ है ना, पैसिव वॉइस का प्रयोग किया गया है। तो he was defeated by his enemies six times, उसको छह बार उसके दुश्मनों के द्वारा, एनिमीज का मतलब दुश्मन, दुश्मनों के द्वारा हराया गया। इन द बैटल फील्ड, यानी कि युद्ध के मैदान में। हिज किंगडम वॉज कैप्चर्ड, उसके राज्य को क्या किया गया, कैप्चर्ड कर लिया गया, यानी कि जब्त कर लिया गया या हथिया लिया गया बाय हिज एनिमीज, उसके दुश्मनों के द्वारा। He left his kingdom and went far away, वह अपने किंगडम को छोड़ा, त्यागा और वहाँ से बहुत दूर चला गया। फार अवे का मतलब अभी तक आपने जो देखा इसमें अब थोड़ी मैं वर्ब के बारे में बात कर लूँ, यहाँ तक तो समझ में आ गया। तो आप ध्यान से देखते हुए अगर आए होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि डिफीटेड वर्ब टू है। उसके बाद आपको आइडिया लगा होगा कि हिज किंगडम वॉज कैप्चर्ड जो है वो वर्ब थ्री है, पैसिव वॉइस में, सॉरी एक मिनट, डिफीटेड वर्ब टू नहीं हो, वर्ब थ्री है वो भी पैसिव वॉइस में है ना। और यहाँ पर ही लेफ्ट वाला में जो है वो वर्ब टू है, यानी कि वर्ब टू वर्ब थ्री क्या होता है सर, इसको याद करिए आप, वर्ब फॉर्म्स हैं ये, ठीक है, तो इनको याद करिए। वेंट वर्ब टू है क्लियरली। तो इस तरह से वर्ब्स के बिना आपका ये कहानी नहीं बन सकती, तो इसे ज़रूर लर्न कर लें। आगे बढ़ते हैं। अब अगले पैरा में क्या लिखा है इसको समझने की कोशिश करते हैं। लिखा हुआ है ही हिड, जब वो भाग गया अपने राज्य से बहुत दूर तो उसने क्या किया, ही हिड हिमसेल्फ, उसने खुद को छिपा लिया। Hid himself in a cave, कहाँ छिपा लिया, एक गुफा में। There he saw a spider, और वहाँ उसने देखा एक मकड़े को। Which was trying to climb, जो कोशिश कर रही थी चढ़ने की, the wall of the cave, उस केव के वॉल पर यानी दीवार पर। मान लीजिए एक दीवार इधर एक दीवार इधर है, तो इधर से इधर जाने की कोशिश कर रही है या फिर इधर से इधर जाने की कोशिश कर रही है। और यही चीज़ रॉबर्ट ब्रूस देख लेता है उस समय।
तो उसने क्या देखा कि he tried around six times, उस मकड़ी ने भी छः बार लगभग ट्राई किया, बट कुडेंट सक्सीड, लेकिन सफल ना हो सकी। He fell again and again, he fell, he मतलब कौन, मकड़ी, बार बार गिरी, अगेन एंड अगेन का मतलब बार बार, बट यहाँ पर एक वर्ड जोड़िए बट, ठीक है, और स्पाइडर के आगे एक आर्टिकल जरूर लगाइएगा, बट डिडेंट लूज होप, लेकिन हताश नहीं हुई या फिर आशा नहीं छोड़ी, but didn't lose hope. He kept trying, वो कोशिश करती रही। द रिजल्ट वाज दैट, अब इससे परिणाम यह निकला कि, दैट का मतलब हो गया कि, ही सक्सीडेड एट लास्ट, वो सफल हो गया, जो मकड़ा था या मकड़ी थी वो सफल हो गया अपने काम में, यानी कि वॉल पर चढ़ने के काम में। बाय सीइंग दिस, इसको देख करके the frustrated king got encouraged. Frustrated मतलब जो अपने आप से गुस्सा था, नाराज़ था जो राजा, क्योंकि वो अपने लोगों को बचा नहीं पाया था, युद्ध में बार बार हार जा रहा था, तो वो क्या हुआ, इनकरेज हो गया, उत्साहित हो गया, जोश में आ गया। He said to himself, उसने खुद से कहा, if a spider can win, अगर एक स्पाइडर जीत सकती है, कैसे जीत सकती है, डिफ क्या लिखा हुआ है, defeating again and again, after माने हो गया के बाद, डिफीटिंग माने हा, हारने के बाद या हराए जाने के बाद बार बार, देन वाई कुडंट आई, तब मैं क्यों नहीं, मैं क्यों नहीं कर सकता, ये बात समझ में उसको आ गई थी पूरी तरह से। आई थिंक अब आपको क्लियर होगा। ऊपर चलते हैं, अब लास्ट में कुछ लाइनें बची हुई हैं उनको देख लीजिए। जैसे लिखा हुआ है he return to his kingdom, वह अपने किंगडम वापस आया। रिटर्न का मतलब हो गया वापस आना, किंगडम का मतलब होता है अपने राज्य। And faced his enemies so bravely, और बहुत बहादुरी से सामना किया। इस बार वो डरा नहीं, भयभीत नहीं हुआ, बहुत बहादुरी के साथ अपने एनिमीज का सामना किया। ही असेंबल्ड, उसने एकत्र, इकट्ठा या फिर सभी जो सैनिक उसके तितर बितर हो गए थे, स्कैटर हो गए थे, उनको इकट्ठा किया, फिर से सेना बनाई, his soldiers, and went to the battlefield, और फिर से बैटल फील्ड में चला गया, यानी कि युद्ध करने चला गया। There he fought so bravely, वहाँ वो जो है लड़ाई कैसे किया, बहुत ही बहादुरी के साथ, एंड वन, और इस तरह से जीत गया। इस तरह से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर हम कोशिश करते रहें तो हार हमारे सामने बार बार नहीं आएगी, टिक नहीं सकती, हम अंततः जीत ही जाएंगे। अब आपके ऊपर है कि आपको इंग्लिश से डर लगता है तो आप इसे छोड़कर भाग जाते हैं या फिर इसके सामना करते हैं, इसमें आने वाले वर्ड्स को लर्न करते हैं और फिर, फिर से बूस्ट हो करके, खुद को बूस्ट करके फिर से पढ़ते हैं। याद रखिए, जब तक आप भागिएगा तब तक डर आपका पीछा करता रहेगा, लेकिन जिस दिन आप डर के सामने टकराएं, डर आपसे भाग जाएगा। आज की वीडियो में ये कहानी यहीं पर मिलेंगे एक नई वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अपना ख्याल रखें, जय हिंद। और अब आप क्या कर सकते हैं कि मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी शॉर्ट वीडियोस के थ्रू मैं इंग्लिश सिखाना स्टार्ट कर रहा हूँ सबको।